गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, बहुत सारे बच्चों का कमेंट से फ़ोन कॉल्स आता है, सर हम लोगों की जो बीएड एग्जाम की तैयारी है 2024 की वो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम से वर्किंग है और साइमल्टेनियसली अपनी बीएड करें, तो हम लोगों को या पूरी हमारी जितनी भी कम्युनिटी है यूट्यूब पर उसको प्लीज़ गाइड करो कि कुछ ऐसे रूल जो बीएड एग्जाम में हमारी हेल्प करें और हम लोग अच्छे मार्क्स ले सकें। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे Golden Rules आपको बताऊंगा जो आपके बीएड एग्जाम में बहुत काम आएंगे, जिससे आपके नंबर बहुत अच्छे आएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप वर्किंग है, अगर आप जो है हाउस वुमेन है तो आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है, कहीं जॉब करते हैं, तो हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो पीडीएफ है वो बहुत रीजनेबल प्राइस पर अवेलेबल है। सिर्फ आप जो नंबर नीचे शो हो रहा है triple nine six zero six zero seven eight five पर हाई का टैक्स करेंगे और उसके जस्ट बाद क्या है आपको पेमेंट के बाद वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज मिल जाएगी और आप उसको स्टडी कर सकते हैं। <clears throat> तो गाइस देखिए, अब जिन बच्चों ने अपने एग्जाम की तैयारी नहीं करी है या जिसके पास टाइम नहीं है, तो मैं पांच या सात कुछ ऐसे गोल्डन रूल बताऊंगा जिसके माध्यम से आप बीएड के एग्जाम में अच्छे नंबर ले सकते हो और अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। पहला सबसे इंपॉर्टेंट चीज है गाइस, देखिए अभी जो टाइम है <clears throat> क्योंकि आप लोगों के जो एग्जाम होने वाले हैं <clears throat> वो जून या जुलाई में हो सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो अभी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आपके यूनिट वाइज, सबसे पहले आप अपनी बुक में जाएंगे जो आपके मेन सब्जेक्ट हैं, तो जो यूनिट वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको आपको पिक करना है और उसको क्या है आपको रिवाइज करना है। रिवाइज क्या है, उसको अंडरस्टैंड करना है, क्योंकि आप इस लेवल पर नहीं हो कि आप उसको रटाफिकेशन करो या कुछ भी करो, आप उसको पढ़ो आराम से और इंपॉर्टेंट जो यूनिट वाइज जो सीरीज है आपकी और जो कॉन्सेप्ट है उसको सिर्फ आपको लिखना है और उसी को आपको पढ़ना है, वो आपके एग्जाम में आने वाले, उससे बाहर आपका जो है कुछ भी नहीं आएगा। सेकेंड पॉइंट है <clears throat> जो स्टडी है, जैसे अब जो टाइम है, जैसे जो बच्चे स्टार्टिंग से जिन लोगों ने पिछले साल एडमिशन लिया है, तो अभी उन बच्चों के पास कंप्लीट स्टडी करने का टाइम बिल्कुल भी नहीं है और ना ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पिछले एक या डेढ़ महीने के अंदर आप अपनी सारी कंप्लीट स्टडी करो, जो अपने आप में पॉसिबल नहीं है। तो स्टडी आप क्या है सीक्वेंस तरीके से करो, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट रूल्स है, सिर्फ उन्हीं को मेमोराइज करो, बाकी चीज़ों को क्या है आप छोड़ सकते हो, क्योंकि अगर उनके पीछे आप पड़े रहे तो बिल्कुल भी आपको कुछ बुक के अंदर समझ नहीं आएगा कि मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना चाहिए, और वो आपको एग्जाम के टाइम में और भी ज़्यादा क्या है परेशान कर सकता है। अगला तीसरा इंपॉर्टेंट है कि आपको जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं, जैसे आप जब अपना क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइट होते हैं, ठीक है, उनको आपको क्या पिक करना है। जैसे एक क्वेश्चन के अंदर मोटा मोटा मान के चलिए आप 10 से 12 पॉइंट्स बनाते हैं 16 नंबर के क्वेश्चन में, तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना, सिर्फ उन पॉइंट्स को आपको अपनी कॉपी पे लिखना है और उनको अपनी लैंग्वेज में क्या आपको मेमोराइज करना है और अपनी ही लैंग्वेज में उसको क्या एग्जाम में या आप लिखकर उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्या है आपकी हेल्प करेगा। और यकीन मानिएगा इस, इसी स्ट्रेटजी से क्या है आपके बहुत अच्छे नंबर क्या है आपके आ सकते हैं। अगला पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा <clears throat> कि आपको जितने भी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स आप बनाओगे उन सब की जो है ना हेड जो पॉइंट्स है, हेडलाइंस वगैरह है, वो आपको जरूर बनानी है। जैसे आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो, ठीक है, मान ले, अ, अ, नॉलेज एंड करिकुलम का आपका टॉपिक है, ठीक है, चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का फर्स्ट ईयर का आपका टॉपिक है, उसके अंदर जो भी हेडलाइंस आपकी बन रही है ना, मेन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स बन रहे हैं, उनको भी मेमोराइज करना है और उनको लिखना भी है, क्योंकि वही आपके पॉइंट्स क्या है एग्जाम के टाइम में शॉर्ट टर्म में आपको याद रहेंगे। और उसको एग्जाम में बैठ के देखिए, इस एग्जाम में जब आप लोग बैठे होते हो और जब आप अपनी स्टडी कर रहे होते हो, तो साइंटिस्ट भी बोलते हैं, साइकोलॉजिस्ट भी बोलते हैं कि दोनों की सोच के अंदर दिन रात का अंतर होता है। उस टाइम आप ज़्यादा डीपली तरीके से सोच पाते हो और इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि कोई क्वेश्चन हम लोगों को नहीं आता, उसको फिर भी हम लोग क्या है 90% अटेम्प्ट कर देते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है साइकोलॉजिकल आपकी जो पावर है वो इंक्रीज क्या है एग्जाम के टाइम में बढ़ जाती है। अगला जो पॉइंट है, <clears throat> आपको सिर्फ इस टाइम के ऊपर जो इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसको सिर्फ स्टडी करना है और आपको क्रैमिंग नहीं करना है, रट्टाफिकेशन नहीं करना है, सिर्फ आपको पॉइंट्स को समझना है कि भाई एग्जाम के अंदर या बुक के अंदर जो ऑथर है वो हम लोगों को क्या समझाना चाह रहा है और उसी समझ के साथ आपको अपने माइंड की इस बुद्धि को क्या है आगे बढ़ाना है और इसी के अंदर धीरे-धीरे जो पॉइंट्स है वही आपको क्या डेवलप करने हैं जो आपके एग्जाम में आपकी बहुत बड़ी मदद करेंगे और बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस जो है आपके एग्जाम में रोल प्ले कर सकते हैं। अगला मैं पॉइंट आपको बताना चाहूंगा, ठीक है, आपको क्या है <clears throat> देखिए बीएड फर्स्ट ईयर के अंदर, सेकंड ईयर के अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, पर बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के अंदर जो आपके मेन सब्जेक्ट हैं, जो 80 मार्क्स के आपके जो है मेन सब्जेक्ट, पहले आपको उनके ऊपर फोकस करना है, क्योंकि मैक्सिमम स्टार्टिंग में आपके जो मेन इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक हैं, आपके जो सब्जेक्ट हैं मेन जो है उनके ही एग्जाम होते हैं। तो उन एग्जाम की जो तैयारी है वो बहुत सिस्टमेटिक ढंग से आपको करनी है। कई बार बच्चा क्या होता है, जो कुछ ईजी आपके सब्जेक्ट होते हैं ना, उन ईजी सब्जेक्ट को स्टार्टिंग में उठा लेता है और उन्हीं को वो पढ़ता रहता है, क्योंकि ईजी सब्जेक्ट तो गाइस क्या है, आप एग्जाम में चलते चलते गाड़ी में भी पढ़ सकते हैं एक दो घंटे में, भाई ये कॉन्सेप्ट है। पर जो मेन आपके सब्जेक्ट है उनको थोड़ा सा डीपली आपको पढ़ना जरूरी है, क्योंकि उनका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा लेंदी होता है जो बच्चों को अंडरस्टैंड करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो गाइस ये कुछ जो रूल और रेगुलेशन मैंने आपको बताया ना, 5 से 7 जो इंपॉर्टेंट गोल्डन जो रूल है आपके बीएड के, आप इसको, मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इसको आप इंप्लीमेंट करके देखना। जो फर्स्ट ईयर में बच्चे हैं वो सेकंड ईयर में मुझे इस बात का अप्लाई करेंगे कि सर ये वाली जो स्ट्रेटजी है डेफिनेटली आपकी काम करी है, और जो सेकंड ईयर के बच्चे वो पास हो जाएंगे और बोलेंगे सर हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था और बहुत अच्छे नंबर से हम लोग पास हो गए। तो दोनों चीज़ों में बहुत अंतर है जो आपको समझना है। बाकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज वो तो मेरे आपकी हेल्प करेंगे ही। हर साल बच्चों के सेवेंटी टू एटी परसेंट मार्क्स आ जाते हैं, बहुत ही नॉर्मल सा चार्ज है। मैं किसी को बाउंड या फोर्स नहीं करता कि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेने ही है, वो आपके जो है विवेक पर निर्भर करता है कि आप अपनी स्टडी को किस ढंग से करना चाहते हैं। As a YouTuber, as a teacher मेरा कर्तव्य है मैं हर छोटी बड़ी चीज़ से क्या आपको अवगत कराऊं और हर चीज़ के बारे में मैं इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करूं। उम्मीद करूंगा गाइस कि जो वीडियो मैंने आपके लिए एक छोटा सा इंफॉर्मेटिव वीडियो जो बनाया है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहा होगा और इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अपनी स्टडी करनी है और बहुत अच्छे नंबर आपके एग्जाम में आएंगे। तो वीडियो कैसा लगा है इसके लिए comment please, like share and comment, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में guys. So till then bye, take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.